हुआ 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 है हुआ पातेमा अम्माद बस ममी मारी तक्लीफ छे रुमेटाइड अर्डवराइडिस मेशंड़ी नियुक हुआ पेशंट छू मने आ तक्लीफ गणा वख्लति छे आट नौ वरस्ती शे है, पची हुं गणी दवा कराइडी, इंग्लिज दवा भी बो कराइडी, पर माने कोई फरक नी मले, दवा थी बिल्कूल, पची संजीवनी यो हस्पिटल नू मने अड्रेस बढ़ी हुँ, ज्या हुँ आई ली त्या सोहेल सहेब साथे मारी बात थाई माने, स्वहेल सहेब मानने दवा माते, कि दू कि या तक्लिफ हुँ सारी करबा गोय करी नायि, हुँ पच शारी करवन 순बphon, या आवा पच्छी माने गुड़ी सब्सक्राइब सब्सक्राइब और आप सभी लोगों का स्वागत है डोक्टर डलाल सायुवेदा में फ्रेंड्स आज यहां पर हम बात करने वाने हैं रूमेटोड आर्थ्रेटिस आमवाद और गठिया इस रोग के बारे में रूमेटोड आर्थ्रेटिस को आयुर्वेद में आमवाद कहा जाता है और कॉम यह इस डिसीज में ज्यादा आफेक्ट होती है मतलब के पुरुषों की कंपेरिजन में फीमेल में यह रोग ज्यादा होता है मतलब अगर देखा जाये तो 3 इस टू 1 का रेश्यो है मतलब फीमेल तीन गुला ज्यादा आफेक्ट होती है मतलब अगर एक मेल को होता है तो उ तीन मुख्य लक्षन देखे जाते हैं, पेंड दर्ध, स्वेलिंग जॉइंट्स में प्रॉजन, और अरली मॉर्निंग स्टीफनेस, याना की सुबा ऊठने पे जॉइंट्स में जपरनका आइसास होना, यह तीन मुख्य लक्षन देखे जाते हैं, ज्यादा तर 30-40 साल की इसे Rheumatoorrheids कहा जाता है, Rheumatoorrheids दोस्तों एक autoimmune disease है, आज हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, Rheumatoorrheids के बारे में, Rheumatoorrheids होने के कारण, Rheumatoorrheids के एलाज, और आइरुवेद में उसके क्या का एलाज, अवैलेबल है, तो दोस्तों ये वीडियो को आप अन तक जरूर देखें, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेर करें और हमारे चैनल डॉक्तर दलानस अईरुवेदा को सब्सक्राइब करना जना पूले दोस्तों, आईए बात करते हैं, रूमेटर्ड आर्थ्रेटिस के बारे में, रूमेटर्ड आर्थ्रेटिस एक ओटो इम्यून डिसीज है, ओटो इम्यून का मतलब होता है कि हमारी जो इम्यून सिस्टम है, हमारी रोग प्रतिरोधक प्रणाली है, जो हमारे शरीर को बाहर से होने वा कहते हैं कि रप्षक की भख़क बन जाता है वेसे हम इम्यून सिस्टम खुद रोग पर्दा करने लगती है उसे और आप देखेंगे तो जोईंट पेंट और स्वेलिंग और मौनिंग स्टिफनेस यह तीन लक्षन ज्यादा देखने को मिलते हैं और ज्यादा तर यह जो डिसीज है अगर पूराना होता जाएगा तो यह हमारे काटिलेज को डेमेज कर सकता है काटिलेज को डेमेज करने के बाद धीरे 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 अगर 10-15-20 साल अगर यह डिसीज पुराना हुआ तो यह रोग हमारी बॉड़ी के जॉइंट्स में डिफॉर्मिटी क्रियेट कर सकता है मतलब कुछ ऐसे जोइंट्स को इं-मोबाइल कर सकता है कि जो जोइंट्स फिर स्टिफ हो जाते मतलब उसको आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते उसको गुमा नहीं सकते मोबाइल हो जाता है यह कंडिशन तक भी रूमेटर आफ्रेयटिस का डिसीज पोहँच सकता है और इसके जो commonly affected joints जो है, मतलब जो जिन joints में ज्यादा affect होती है, वो ज्यादातर हाथों की उंगलिया, उसके बाद wrist joint, elbow joint, फिर हमारा shoulder joint, फिर back में भी यह होता है, आपका कमर में भी होता है, घुटनों में, ankle में और पेरों की उंगलियों में, यह सब जगा पे होता है, लेकिन ज्यादा तर affection जो है इसका, वो small joints में, हाथ और पेरों की उंगलियों के joints है, उसमें ज्यादा देखा जाता है, पूरे हिंदूस्तान की 2% population को rheumatoid arthritis नाम का रोग है, यानि की 100 में से 2 लोगों को यह रोग होता है, जैसे का आगे मैंने आपको बता है, females में ज्यादा होता है मेल की comparison में, और रूमेटोड आर्थ्रेटिस होने का सबसे में कारण आज कल की खराब food habit और खराब lifestyle, मतलब लेट नाइट तक सोना, लेट नाइट को सोना, सुबा में लेट उठना, राग को heavy खाना, बहार होटलों का खाना, ज्यादा खाना, ज्यादा मिर्च मसाले वाला खाना, ज्यादा fermented यानि की खमीर वाला खाना ज्यादा खाना, खमन, डोकला, इडली, डोसा ये सारी चीज़े ज्यादा खाना, उसके बाद दोस्तों विरुद आहार, विरुद आहार रूमेटोड आर्थ्रेटिस का में कारण है, विरुद आहार मतलब के आप मास, मच्छी मतन खा रहे हैं, उसके साथ दूद का सेवन करना, या और कोई भी पल्सिस खा रहे हैं, और कोई भी आप प्रोटीन वाली चीज खा रहे हैं, सोया बिन खा रहे हैं, चना मतन खा रहे हैं, उसके साथ दूद का सेवन करना, या तो कोई नमकीन चीज के साथ दूद का सेवन क इसे आमवात कहा जाता है इसलिए क्योंकि जो आप खाना खाते हैं अगर आपने विरुत आर का सेवन किया है तो अंदर जाके वो डाइजेस्ट नहीं होगा उसमें से जो आम पैदा होगा आम मानिकी एक प्रकर का विश एक प्रकर का जहर वो आम और जो बॉड़ी में वायू खराब हुआ है वो वीटियेटेड वायू यह दोनों मिक्स होने के साथ यह रोग बनता है आमवात और आमवात रोग होने के बाद अगर हम सिम्टम्स देखे के आमवात के रोगों को आमवात के रोगी को क्या-क्या लक्षन दिखाई देते हैं सबसे पहला लक्षन दिखा होता है तरशना यानि की तरस यानि की पानी की प्यास ज्यादा लगती है आलस्य यानि की लिथार्जिकनेस पूरा दिन काम करने की इच्छा नहीं होती है बैड में पड़े रहने का मन करता है वीकनेस वीकनेस और आलस का हैसास होता है गवरों यानि की बॉड़ी में हैविने के लिए जिसे व्रुष्चिक दंत समान वेद्रा यानि कि बिच्छू काटता है और जो तडपने वाली वेद्रा होती है जो पेन होता है वैसा पेन रूमेटोड आर्थ्रेटिस में होते हुए देखा जाता है दोस्तों कुछ और लक्षन की बात करें तो रूमेटोड आर्थ आर्थ्रेटिस होता है उसके बात FULL D princes in abdomen मतलमें भारी भारी प Isa मेह्सूस होना और भेट में गढबन महसूस होना इंड़ेशन होना मतलक की नहीं चलना पेट फूल जाना पेट में गैस को भीडक बरतिंग पूरी बाडय में अपको Hebrew ऑनमसुजन झ्यासा फील होता और रात आपको नींद नहीं आना, यह सारे लक्षन आपको रूमेटर आर्थरेटिस के पेशन्स में देखने को मिलते हैं, अब दोस्तों, अगर हम रूमेटर आर्थरेटिस की ट्रीक्मेंट की बात करें, तो रूमेटर आर्थरेटिस की modern science में ज्यादा ट्रीक्मेंट्स अवैलेबल एसर तीसरा आरे टेस्ट और चोथरा कंफर्म करने के लिए एंटी सी सी पीक टेस्ट करवाया जाता है यह चार टेस्ट करने से आपको पता जल जाता है कि आपको रूमेटोड आर्थ्रेटिस है या नहीं है लेकिन दोस्तों गबरानी के ज़रूरत नहीं है आयरुवेद में आर्थ्रेटिस की बेस्ट ट्रिक्मेंट अवैलेबल है जब आप आयरुवेद के द्वार पे आते हैं तो सबसे पहले हम आपकी बॉड़ी में से आम विश यानि की जो टॉक्सिंस बॉड़ी में जमा है उसको हम निकालते हैं उसको शोधन प्रक्रिया यानि की लंगन प्र बोड़ी में पालोएख श्रील का ब्क्राइब आयरुवेद में से ज्यादा वगो की की बॉस्ति चिकीशा जिसे ब की क्या और आधे से ज्यादा रोगों की चीशा अधे ज्या विसुमाऱ्ी की ऑすक क्याता है तो उसमें बस्ती चिकिसा करवाई जाती है, विरेचन करवाया जाता है, उसके बाद कुछ आउशद भी दिये जाते हैं, मैं आपको एक दो आउशद के नाम बताता हूँ, जिसको आप घर पे भी ले सकते हैं, आप पहले नोट डाउन कर लीजिए, महारास्तनादी काढ़ा, यह महारास्तनादी काढ़ा को 15-20 सुबा में और 15-20 साम को खाली पेट गरम गुर्भुने पानी के साथ मिक्स करके, आप इसका सेवन 3-4 मेने तक कर सकते हैं, दूशरा कैशोर गुगुलू, कैशोर गुगुलू नाम की गोली का सेवन आप सुबा साम एक एक गोली खड़ा पाच साल के अंदर का रूमेट्रोड आर्थरेटिस जल से जल ठीक होता है, अगर ज्यादा पुरान आर्थरेटिस है उसमें भी आयरवेज से काफी अच्छे रिजल्स आते हैं, तो दोस्तों आप आयरवेज ट्रिक्मेंट करवाए रूमेट्रोड आर्थरेटिस के लिए, क्योंकि आयरवेज से रूमेट्रोड आर्थरेटिस ठीक होता है, मैंने अपनी क्लिनिकल प्रेक्टिस में पिछले 10 साल में काफी सारे मतलब सेक्रो ऐसे पेशन्स को ठीक किया है, जिनको रूमेट्रोड आर्थरेटिस था और वो आज विल्कुल ठीक हो चुके हैं, दोस्त पेशन्स अपने मूँ से कह रहे हैं कि हमें रूमेट्रोड आर्थरेटिस ठीक हुआ है, तो दोस्तों रूमेट्रोड आर्थरेटिस अगर आपको हुआ है, तो आप गबराय मत, आप आयरुवेद के द्वार पर आए, आप हमसे कॉंटेक कर सकते हैं, नीचे दिये गए हमा आते हैं